ये जो हमारे रेसलर्स हैं ये जंतर मंतर पर पिछले 38 दिन से वहाँ पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं और दिल्ली पुलिस इनको बहुत सारी फैसिलिटीज़ दे रही है, वहाँ बैठे हैं जो नॉर्मली हम प्रोटेस्टर्स को नहीं देते हैं। इनके वहाँ जेनसेट्स हैं, टेंटेज था, पानी की सुविधा थी और ये रेसलर्स लगातार वहाँ बैठे भी नहीं हुए थे। ये लोग आते थे जाते थे और इनके कुछ शुभचिंतक कह लो या एसोसिएट्स कह लो वो बैठे होते थे। तो ये सब चल रहा था। हम भी इनको फैसिलिटेट्स जो भी ये कह रहे थे वो फैसिलिटीज़ दे रहे थे। लेकिन 23 मई को जब इन्होंने कैंडल मार्च का आह्वान किया तब भी हमने इनके साथ काफ़ी बातचीत की और इनको कहा कि ये हाई सिक्योरिटी जोन है और कोई भी लॉ एंड ऑर्डर एजेंसी है, कोई भी एजेंसी सिक्योरिटी को देखते हुए, लॉ एंड ऑर्डर को देखते हुए इन रूट्स के ऊपर कोई भी प्रोटेस्ट अलाउ नहीं कर सकती। लेकिन उसके बाद भी ये अडिग रहे। फिर इनके साथ काफ़ी बातचीत करने के बाद हमने वह भी करवाया इनके साथ, वह भी संपन्न हुआ, शांतिपूर्ण संपन्न हुआ। लेकिन कल एक बहुत ही इम्पोर्टेंट दिन था हमारे लॉ एंड ऑर्डर को लेकर। वहाँ पर हमारा कल के दिन जो टाइम और दिन था, टाइम भी हमारा बहुत ही इम्पोर्टेंट था। उसी दिन हमारी संसद का इनॉग्रेशन था, नई संसद का। तो किसी भी सिक्योरिटी को लेके, लॉ एंड ऑर्डर को लेके कोई भी एजेंसी इस तरह का प्रोटेस्ट अलाउ नहीं कर सकती। इनके साथ बातचीत हुई लेकिन इन्होंने कुछ भी सुनने से मना कर दिया। तो उसके बावजूद जब इन्होंने ऐसा करने की कोशिश की तो इनको डिटेन करना पड़ा। डिटेन करने के लिए भी इन्होंने बहुत रिजिस्ट किया, जिसके लिए हमारी महिला पुलिस फोर्स है उन्होंने ही इनको डिटेन किया बहुत मुश्किल के साथ, क्योंकि ये एथलीट्स हैं और ये खुद नहीं डिटेन होना चाह रहे थे। वहाँ बिल्कुल इन्होंने वहाँ लेट केयर और काफ़ी तमाशे किए हैं। तो उसके बावजूद हमारी वुमेन फोर्स है उन्होंने इनको डिटेन किया और शाम तक इनको रिलीज़ भी कर दिया गया।
सोशल मीडिया पे और बाकी जगह भी एक ऐसी बात, देश के जो खिलाड़ी थे उनमें बहुत सख्ती बरती गई है इनके साथ।
इसमें सख्ती कोई नहीं है। जैसे मैंने कहा कि 38 दिन से ये लोग यहाँ बैठे हुए हैं और डिस्पाइट that हम उनको सब फैसिलिटीज़ दे रहे हैं। लेकिन जब कल का दिन हमारे लिए इतना महत्वपूर्ण था, हमारी नई पार्लियामेंट थी, हमारे टाइमिंग और दिन दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट थे लॉ एंड ऑर्डर को लेके, तो उस समय ये करना बहुत ही गलत था। और हमने काफ़ी शांतिपूर्ण तरीके से इनको डिटेन किया है, वुमेन पुलिस ने किया है वुमेन रेसलर्स को, और सूर्यास्त से पहले इनको रिलीज भी किया है।
मैम, इनके खिलाफ कोई कार्रवाई की गई है अभी तक? कोई एफआईआर, एक एफआईआर के बाद सामने आई इनके खिलाफ कोई?
वह हमारी नई दिल्ली डिस्ट्रिक्ट है, वह इसके ऊपर जो भी कानूनी कार्रवाई होनी होएगी वो लेंगे।
सर, मैम, एक ये भी बात बहुत थी, उसमें बहुत टाइम लगा देते, इसमें इतनी तेजी दिखाई पुलिस ने।
ऐसा कुछ नहीं है, जब मामला सबजुडिस था उसको देखते हुए, पूरे कानून का वो देखते हुए ही एक्शन लिया गया है और इसमें नई दिल्ली डिस्ट्रिक्ट है वह इस पर एक्शन ले रहे हैं।
तो जो भी एक्शन बनेगा वह किया जाएगा।
एक आखिरी सवाल है कि अगर अभी बार बार पहलवान कह रहे हैं कि दोबारा से प्रोटेस्ट करेंगे, अगर ऐसा कुछ स्थिति बनती है तो पुलिस की तरफ से क्या कार्रवाई होगी?
उन्होंने हमारी जितनी भी लॉ एंड ऑर्डर एजेंसी के होने के नाते सिक्योरिटी और चीज़ों से रिलेटेड जितनी भी उन्होंने हमारी शर्तें थी उनके ऊपर बिल्कुल उन्होंने काम नहीं किया है, माने नहीं हैं। तो इसलिए अगर वो मानते कहते हैं कहीं और प्रोटेस्ट करने के लिए तो उनको परमिशन दी जा सकती है किसी और जगह के लिए, लेकिन जंतर मंतर पर उनको बैठने की परमिशन नहीं दी।